Good morning class, again welcome back to my video, again I am present here to take your class and I am going to teach you Hindi subject. हमारा topic है जोड कर लिखो, जैसे दो अक्षर को जोड कर लिखो मैंने सिखाया, उसी तरह से आज तीन अक्षर है जिसको जोड कर लिखना सिखाऊंगे मच्छो, ठीक है? तो देखेंगे हमारा फास पर्ण है, को, म, ल, तो ये क्या मत है? को, म, ल, कमाल, ये होगा हमारे तीन अक्षर वाले साथ, ठीक है? नेक्स्ट, दुटा साथ है, को, ल, म, को, ल, म, कलम, कलम यानि पैन, इंग्लिश के पैन बोलते हैं न, उसी कुई इंदी में कलम बोलते हैं और हमारा जो पहला वर्ड था, कमल, ये फ्लावर का नाम है, फून का नाम है, ठीक है? नेक्स्ट, कलश, कलश, मटका देखें हैं बच्चों, मिट्टी का मटका होता है, इसमें हम पानी रखते हैं, ठीक है? उसको कलश भी बोलते हैं, ठीक है? नाम नेक्स्ट, माहल, माहल, माहल का मतलब क्या होता बच्चों? राजा का जो घर होता है, बड़ा सा, जिसमें राजा रहते हैं, उसको महल बोलते हैं, ठीक है? नेक्स्ट, माटर, माटर, माटर कीस कलर का होता है? ग्रीन कलर का, और ये एक सच्ची है, है ना? And the last, but not the least, मागर, मगर, मगर एक, मगर जानवर को भी बोलते हैं, मगर मच को, पानी में जो रहता है, ठीक है? तो इस तरह से जोड कर लिखो वाले तीन सद्ध होगे, और इसको आप क्लास्वक में कम्टीट करके, हुंबक में रिटीट करना, ठीक है? और जो भी लिखोगे, उसको रिडीग भी करोगे, और आपके कॉपी में जो भी लिखोगे, उसको सुन्दर से और साफ सुत्रा दिखोगे, ठीक है? और अगर आपको इस वीडियो से कोई भी प्रॉब्मिन होगा, तो आप कमेंट बोक्स में जाकर रिप्लाइब करोगे, आज के लिए बस इतने ही, फिर मैं आपके अगरे, नेस्ट वीडियो में कुछ और ने टॉपिक्स बताऊंगे, ओके? Have a nice day, thank you children.